Subscribe TAG TV YouTube channel and press the notification button.
YouTube पर TAG TV का चैनल सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन का बटन भी दबाइए। किसी किस्म का चैलेंजिंग ज़माना हो, TAG TV अपने व्यूज़ और न्यूज़ लाने में देर नहीं करता। आपका तआवुन भी हमें चाहिए। TAG TV को अगर आप स्पॉन्सर्स कर सकें, आप इश्तहार दे सकें, तब भी हम आपके बहुत शुक्रगुजार होंगे। इस वक्त भारत और नेपाल के बीच टेंशन बढ़ती चली जा रही है। जो आज की खबर है उसके मुताबिक नेपाली पुलिस ने भारत और नेपाल के बॉर्डर पर फायरिंग की, कुछ नौजवान ज़ख्मी हुए और एक की हलाकत की भी इतला आ रही है। और इससे पहले हम देख रहे थे बहुत दिनों से भारत और चीन के माबैन टेंशन जो थी वो काफ़ी थी, लेकिन अब वो जो स्टैंड ऑफ था दोनों आर्मीज़ का वो अब सुना है पीछे हटता चला जा रहा है। मेरे साथ बीजेपी मध्य प्रदेश के spokes person doctor Gulrez Shaikh भाई जुड़े हुए हैं। डॉक्टर Gulrez Shaikh भाई, ये जो आज का वाक़या जिसकी इतलात हम तक पहुंच रही हैं, आप भारत में बैठे हुए हैं, उसकी ज़रा तफसीलात हमारे व्यूअर्स को बताइए।
नहीं, इंसिडेंस हुआ है, उनकी पुलिस की तरफ से गोली चली है और मैं इसको दूसरी दृष्टि से देखता हूँ क्योंकि अभी नेपाल में जो सरकार है वह बेसिकली माओवादी सरकार बैठी है और it is a kangaroo government, puppet government of People's Republic of China. और आप देखिए, नेपाल आज के समय एक प्रॉक्सी स्टेट की तरह एक्ट कर रहा है और मैं आपको इसका सबसे बड़ा उदाहरण दूंगा। अभी से कुछ दिनों पहले, महीना सवा महीने पहले, जो नेपाल कम्युनिस्ट पार्टी है वह दो पार्टी जो थी वहां पर, एक तो लेनिनिस्ट फ्रैक्शन था और एक माओइस्ट फ्रैक्शन था, उन दोनों ने मर्ज किया और south south east South Asia की सबसे बड़ी कम्युनिस्ट पार्टी बना ली। अब इनके बीच में पावर स्ट्रगल दोनों ग्रुप्स के बीच में शुरू हुए तो ऐसा लग रहा था कि ओपी शर्मा की जो कुर्सी है वह चली जाएगी। तो चीन ने, China ने इस हद तक वहां हस्तक्षेप किया कि जो चाइनीज एनवॉय हैं, जो महिला एनवॉय है वहां की नेपाल में China की, उन्होंने कम से कम पांच से छह मीटिंग्स की China की नेपाल कम्युनिस्ट पार्टी के साथ, और उस जो आपस में अंतर्द्वंद चल रहा था दोनों फ्रैक्शंस के बीच में, लेनिनिस्ट और माओइस्ट के बीच में, उसको रिजॉल्व कराया और वहां की सरकार को गिरने से बचाया। अब आप ये समझिए कि कनाडा में यदि कोई भारत का एम्बेसडर है या यूएस का एम्बेसडर है, वो कनाडा में जस्टिन ट्रूडो की जो माइनॉरिटी गवर्नमेंट है वो कभी गिरने लगे और यूएस का एम्बेसडर जाए और उनके बीच में पैचअप करा दे या इंडिया का एम्बेसडर जाए और पैचअप करा दे, ऐसा नहीं होता है। ये तो किसी दूसरी देश की इंटरनल पॉलिटिक्स में हस्तक्षेप करने की बात है। तो China ने बड़ी बेशर्मी के साथ अपनी एनवॉय के भेज को भेजकर वहां पर ओपी शर्मा की कुर्सी बचाई। तो डेफिनेटली वर्तमान में जो नेपाल है वह एक कैंगारू गवर्नमेंट चल रही है और एक प्रॉक्सी स्टेट की तरह बिहेव कर रहा है। तो ये जो कुछ भी हो रहा है ये चीन के इशारों पर हो रहा है और डेफिनेटली China के साथ हमारी अभी कुछ तनातनी चल रही है, बॉर्डर पर स्टैंड ऑफ बना हुआ है, लेकिन मुझे लगता है कि वो रिजॉल्व हो जाएगा जल्दी।
तो ये बताइए, जो आज का इंसिडेंट हुआ है जिसकी खबरें आ रही हैं, अब तक की क्या इतलात हैं?
नहीं, इसके ऊपर गृह मंत्रालय ने रिपोर्ट मांगी है। एक बार गृह मंत्रालय के पास रिपोर्ट आ जाए, उसके बाद जो कार्रवाई करनी होगी भारत सरकार डिसाइड करेगी।
और ये बताइए कि पिछले दिनों मोदी सरकार ने नेपाल के साथ बहुत अच्छे रिलेशन बनाने की कोशिश की, लगता था कि ये रिलेशंस अब रिपेयर होंगे, तो ऐसा क्यों नहीं हुआ? क्योंकि एक ही कल्चर के लोग हैं, एक ही धरती के लोग हैं, तो क्या आपको इसकी वजह नज़र आती है?
कल्चर से ज्यादा भी ये एक स्टेप आगे उठ के कहूंगा कि नेपाल के साथ भारत का मूलतः रोटी बेटी का रिश्ता था और है, तो लेकिन अभी जो सरकार है, सारी समस्याएं उस सरकार की, क्योंकि सरकार जो है वह नेपाल के हित में निर्णय नहीं ले रही। नेपाल की सरकार, नेपाल की सरकार के पास जो his masters voice बज रही है बीजिंग से, उस ट्यून के ऊपर डांस कर रही है ओपी शर्मा की सरकार। तो यह सब तो एक प्रॉक्सी चल रहा है China की तरफ से। China जैसा निर्देशित कर रहा है वैसा वहां पर एक्शन हो रही है।
तो इससे नेपाल को फ़ायदा क्या होगा? वो तो भारत के साथ अच्छे संबंध बनाने में नेपाल को फ़ायदा होगा। कल्चर एक है और कुर्बत जो भारत के साथ नेपाल की बनती है वो बन ही नहीं सकती। ठीक है, मैं समझता हूँ कि जो सरकार है वो माओ वाली सरकार है, लेकिन अगर वो माओ वाली सरकार भी भारत के साथ अच्छे टर्म्स रखे तो जो उनको इकोनॉमिक और सोशल बेनिफिट्स भारत से हो सकते हैं वो China से तो नहीं हो सकते। क्या China से बेहतर उनको बेनिफिट है?
देखिए, बड़ा स्पष्ट कहना चाहूंगा मैं एक बात कि लाखों की संख्या में नेपाली लोग आते हैं भारत, अपनी रोजी रोटी कमाते हैं और अच्छे लोग होते हैं। मैं फिर भी कह रहा हूं कि नेपाली लोग अच्छे होते हैं, ईमानदार लोग माने जाते हैं, लेकिन आप ये समझिए कि कम्युनिस्ट्स की जो मानसिकता होती है वह कभी भी राष्ट्रवादिता की नहीं होती है। वो अपने राष्ट्र से ज्यादा अपनी विचारधारा के प्रति उनका झुकाव होता है। और माओवादी तो मानते हैं कि the power comes from the tip of the bullet, तो माओइस्ट गवर्नमेंट है, लेकिन आप देखेंगे कि ये गवर्नमेंट भी ज्यादा दिन नहीं चलेगी। आपने देखा होगा कि श्रीलंका में जो गवर्नमेंट पिछली बार थी, तो जिस प्रकार से एंटी इंडिया उसका एटीट्यूड था, मालदीव्स में जो गवर्नमेंट थी उसका एंटी इंडिया एटीट्यूड था, इलेक्शंस में क्या हुआ, उनकी खुद की जनता ने औंधे मुंह उठा के फेंक दिया। यही इस सरकार का भी होना है।
आपने श्रीलंका की मिसाल दी और वो बड़ी अच्छी मिसाल है कि श्रीलंका चीन के पंजों से बाहर निकल आया, वरना चीन तो वहाँ पर अपना टेरिटोरियल क्लेम कर रहा था। नेपाल में भी ऐसी, ठीक है ना, तो नेपाल में भी यही सूरत हाल है।
हम्बनटोटा में किया ना उन्होंने,
और नेपाल की जो जनता है वो ऐसा नहीं चाहती, वो भारत के साथ ही अच्छे टर्म्स चाहती है, वो अपनी बेहतरी चाहती है, चीन के पंजों से बाहर आ, आना चाहती है।
बिल्कुल है।
और आपने कहा कि ये भी सरकार गिर जाएगी। अगर ये सरकार कभी आने वाले महीनों में या एक दो सालों में गिर जाती है तो क्या कुछ चांस है कि डेमोक्रेटिक सरकार वहाँ पे आ सके?
नहीं, डेमोक्रेटिक सरकार तो आएगी, क्योंकि बेसिकली नेपाली लोग हैं, वे तानाशाही को बहुत दिन बर्दाश्त नहीं कर सकते और इस तरह की जो सरकारें, कम्युनिस्ट सरकारें होती हैं, इनका एटीट्यूड तानाशाही वाला होता है। तो ये सरकार जैसे ही बदलेगी, भारत के साथ तो उनके रोटी बेटी के रिश्ते हैं जो चीन के साथ तो बन भी नहीं सकते। क्या आप सोच सकते हैं कि कि चीनियों को अपनी बेटी देंगे वो या चीनों की बेटियां लेंगे? संभव नहीं है। तो भारत एक नेचुरल अलाय है। अभी जो सरकार की वजह से समस्या है ये तात्कालिक है, बाद में सुधर जाएगी ये स्थिति। लेकिन भारत सरकार, एक बात है कि सब चीजों पर पैनी नजर रखी हुई है और उचित कार्रवाई होगी, इससे अधिक मैं नहीं कहूंगा, लेकिन हम नजर गड़ाए रखे हुए, जो भी एक्शन कर रहे हैं ये लोग, उसमें हमारी तीखी नजर है।
और ये भी बताइए डॉक्टर साहब कि जो चीन की अपनी सूरत हाल है, कोविड 19 के बाद जिस तरह अमेरिका की तरफ से उन पर दबाव बढ़ता चला जा रहा है, यूरोपियन यूनियन की तरफ से बढ़ता चला जा रहा है, पूरी दुनिया में चीन एक्सपोज हो गया कि उसने कोविड 19 के सिलसिला में कितना झूठ बोला। और मैं यहाँ सख्त ये बात तो नहीं कहूँगा कि ये शायद शुरू ही उन्होंने किया, एटलीस्ट झूठ तो बोला और कितनी बदमाशी की। चीन के अपने अंदर बहुत रेजिस्टेंस है, चूँकि जो चीनी अवाम भी है वो इस कम्युनिज्म की बदमाशी से बाहर आना चाहती है। हांगकांग में जो हो रहा है आपके सामने है, वो जो बाल्कनाइजेशन ऑफ China की सूरत हाल है वो भी आपके सामने, उस पर भी रोशनी डालें। और जो स्टैंड ऑफ है भारत के साथ, जिससे अब वो इतलात आ रही है कि ये पीछे चीन हटता चला जा रहा है, तो आफ्टर ऑल चीन किस तरफ आपको जाता नज़र आ रहा है? कोई इतने बड़ा जो ड्रैगन जिसको हम बोलते थे, क्या वो अब छोटा कोई सांप बनता नज़र आ रहा है आपको?
<laughs> नहीं, दे, देखिए क्या होता है भाई साहब कि चीन के विषय में बहुत सारे मिथ हैं लोगों के, और जैसे कि पहले यूएसएसआर के विषय में हुआ करते थे, उसका कारण ये है कि आउटफ्लो ऑफ इंफॉर्मेशन वहां पर जो आयरन कर्टन लगा रखा है उन्होंने, उसकी वजह से हो नहीं पाती है। तो लोग क्या सोचते हैं कि बड़ा होमोजीनियस, बड़ा सारा कंट्री है, it is all red, all happy, happy commie country. It is not the fact. Fact तो यह है कि ये जो चीनी ड्रैगन दिखती है उसका जो पेट है बड़ा कमजोर है। वो क्यों है कि आप China की यदि आप मूल China किसको कहेंगे? देखिए, मूल China वह है जो 18 उनकी प्रोविंसेस हैं जिनमें हैन चाइनीज लोग का वास है। अब ये बात सच है कि China की पॉपुलेशन का 90% जो भाग है वह हैन चाइनीज का है, लेकिन 90% जो भाग है उसकी टेरिटरी जो उसकी मदरलैंड है वो केवल one third of Chinese area है। जो two third of land mass है उसका वो तो हैन चाइनीज का है ही नहीं। या तो फिर वो टर्क, ये टर्किश मंगोल ओरिजिन के लोग हैं, या कोरियन ओरिजिन के हार्टलैंड है, या तिब्बती लोग हैं, या फिर मंगोल लोग हैं। अब मैं थोड़ा आपको, अगर मुझे आप समय दे तो मैं चाहूंगा कि China की वास्तविकता जो लोग नहीं जानते हैं कि China कैसा बाल्कनाइज होगा, और जो लोग ये सोचते हैं कि China का बाल्कनाइजेशन नहीं हो सकता, वो थोड़ा सा 100 साल को समझ ले। पिछले 100 साल में दो बार China का बाल्कनाइजेशन हुआ। 1911 में जब जो इंपीरियल China था जब वह गिरा, उसके बाद क्या हुआ कि ये क्विन डायनेस्टी के बाद तो एक बार स्प्लिंटराइजेशन हुआ, बाल्कनाइजेशन हुआ, और उसके बाद जब रिपब्लिकन्स वहां पर हारे कम्युनिस्ट से, तो जो सिविल वॉर हुई उसके बाद वापस से बाल्कनाइजेशन हुआ। तो जिस दिन कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ China जो गिरेगी उस दिन वापस से ये होना निश्चित है। अब China क्या है, मूल China की अगर आप पूछे तो मूल China 18 प्रोविंसेस का बना है। आप कह सकते हैं जो ईस्टर्न बोर्ड है उसको आप बोल सकते हैं that is the heartland China, core China और मेनलैंड China. ये 18 प्रोविंसेस कौन सी है? Anhui, Chile, Fujian, Guangzhou, Guangdong, Hubei, Henan, Jilin, Hunan, Jingzhou, और इसे 18 नाम है, क्योंकि मैं आपका टाइम ज्यादा नहीं लूंगा, टाइम की आपका आपकी टाइम की सीमा है। तो 18 प्रोविंसेस हैं जिसमें यूनान भी आता है, और यूनान भी ज्यादातर समय इंडिपेंडेंट प्रिंसिपलिटी रही है वहां की, जिसको China ने हमेशा स्वीकार किया, आज उसको China में क्लब कर रखा है। और यही पार्ट है जो डेवलप्ड है, जो हमको अच्छी स्काईलाइन दिखती है, डेवलपमेंट सिटीज का दिखता है, वो हैन चाइनीज एरिया जो वन थर्ड है केवल कंट्री का, उसमें है। इसके अलावा यदि आप बात करें तो इनकी जो दूसरी प्रोविंसेस हैं, चाहे वह इनर मंगोलिया हो, चाहे केरनिन हो, चाहे हेलिंगोंग हो, चाहे जिंगजियांग जो कि बहुत ज्यादा न्यूज में रहता है, चाहे निंगजिया हो, ये बहुत अंडर डेवलप्ड है। अब थोड़ा मैं बताऊं आपको, देखिए ऐतिहासिक रूप से जो ग्रेट वॉल ऑफ China जिसको विश्व का अजूबा माना जाता है, उसको जो निर्माण किया था इसीलिए किया गया था कि जो हैन चाइनीज, जो मूल चाइनीज किंगडम से उनको मंगोल के जो इन्वेजन होता था उससे बचाया जाए। तो टिपिकली अगर आप बात करें तो जो कुछ भी नॉर्थ ऑफ जो ग्रेट वॉल ऑफ China है वह China मंगोलिया। क्या हुआ कि 1911 में जब क्विन डायनेस्टी का जो फॉल हुआ तब देर वाज अ मंगोलिया जिसने अपने आप को एक इंडिपेंडेंट कंट्री घोषित कर दिया और उन्होंने खानेट बनाई। वो खानेट के अंदर उन्होंने अपने आप की एक नेशनल आइडेंटिटी गवर्नमेंट बना ली। लेकिन क्या हुआ कि उसमें बहुत सारे जो एलिमेंट थे अपनी इंटरनल राइवलरीज और इंटरनल पॉलिटिक्स की वजह से बीजिंग का सपोर्ट लेने चले गए। और और उस समय बीजिंग जो था वह China की कोई जिसको कहते हैं एस्टेब्लिशमेंट का सेंटर नहीं था। लेकिन बाद में कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ China ने ये किया कि जो साउथ ऑफ मंगोलिया था उसको पूरा एनेक्स कर दिया और उसको नाम दे दिया कि province of autonomous province of Inner Mongolia. तो वो एक कब्जा हो गया। इसी पर और फिर उसके बाद क्या किया इन्होंने कि वहां की डेमोग्राफी चेंज करना शुरू की, क्योंकि वो स्पार्सली पॉपुलेटेड था, पॉपुलेशन ज्यादा नहीं थी। तो जितने बड़े बड़े शहर थे वहां से लोकल मंगोल लोगों को गांवों में भेज दिया मार मार के और हैन चाइनीज को बैठा दिया। इसी प्रकार से जिंगजियांग जो कि एक बहुत बड़ा प्रोविंस है, जो कि बहुत न्यूज में रहता है उगर मुसलमानों की वजह से, जिस प्रकार से जीनोसाइड चल रहा है उनका वहां पर, जिंगजियांग भी थ्रू आउट इट हिस्ट्री पूरे इतिहास में अपने वो एक आजाद मुल्क रहा था। उसके ऊपर क्विन डायनेस्टी ने कब्जा किया था अपने आखिरी समय में, और जैसे ही 1911 में उनका फॉल हुआ इसने अपने आप को इंडिपेंडेंट घोषित कर दिया, क्योंकि ये लोग तो स्ट्रगल कर ही रहे थे उस डायनेस्टी से। और इस क्विन डायनेस्टी ने भी वही किया था उनके साथ जो कि आज कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ China कर रही है कि change of demography in all the larger cities और पॉपुलेशन को रिप्रेस करना। तो उन्होंने इसको भी क्या किया, अपने कब्जे में लेकर माओ ने इसको भी ऑटोनोमस रीजन के नाम से किया। फिर आप बहुत बड़ा भूभाग जो इसका है तिब्बत का, तिब्बत की कहानी हम सब जानते हैं, चाइनीज इंपीरियलिज्म तो नहीं बोलेंगे लेकिन एक्सपांशनिज्म की कहानी है। तिब्बत हमेशा एक अलग देश रहा। तिब्बत पे तो बाकायदा फोर्स के साथ माओ ने कब्जा किया, कम्युनिस्टों ने कब्जा किया, और उसके बाद क्या किया इन्होंने उसको दो भाग में डिवाइड कर दिया। एक भाग तो वह जो चाइनीज हार्टलैंड के थोड़ा सा नजदीक था, और एक दूसरा वह जो लद्दाख के पास में था जिसमें लासा भी है, जिसको तिब्बतियन गवर्नमेंट इन एग्जाइल जो हमारे धर्मशाला में है वो अपने देश की फ्यूचर कैपिटल मानती है।
अब आप थोड़ा ज्योग्राफी को देखें कि तिब्बत की नेचुरल ज्योग्राफिक अप्रोच जो है, वो चाहे उनका वो वाला भाग हो जो चाइनीज़ हार्टलैंड से लगता हो या फिर लासा वाला एरिया हो, इसमें कहीं से भी China की अप्रोच आसान नहीं है, जबकि आसान अप्रोच जो है तिब्बत की, जो ज्योग्राफिकली नेचुरली बाद में उन्होंने रेलवेज बना दी, रोडवेज बना दिया, वो बात अलग है। वह है जो हमारा अक्साई चिन्ह है, वहाँ से नेचुरल अप्रोच जाती है भारत की तरफ़ से, तो वो भाग ही कभी चीन का नहीं रहा हो। इसीलिए जो बुद्धिज्म गया भारत से नेचुरल ज्योग्राफिक रूट्स की वजह से तिब्बत में गया, और चीन के लोग मूल्यतः बुद्धिस्ट नहीं है, वो या तो टाओइज्म में विश्वास करते हैं या कन्फ्यूशियस में करते हैं। वो एक लंबा डिस्कशन है, किस लोग करेंगे कि इन दोनों में अलग अलग क्या है। तो जो उनका बुद्धिस्ट बुद्धिस्ट भी हुए वो लोग तिब्बत वाले, वो भारत के इन्फ्लुएंस की वजह से हुए। और मैं रिसेंट हिस्ट्री में जा रहा हूँ, पीछे नहीं जाता।
जी जी।
जो जम्मू कश्मीर के महाराजा थे, उनके कई बार ये क्लेम होता था कि तिब्बत का एक बहुत बड़े सारे एरिया पर कि वह उनकी सल्तनत का पार्ट है जो China ने कब्जा कर रखा है। तो महाराजा जो थे जम्मू कश्मीर के, वह भी उसके ऊपर क्लेम करते थे। ये बात ब्रिटिश इंडिया के समय है। यहाँ तक आप जिंगजियांग की बात करें तो मुगल कालीन भारत का जो जिंगजियांग से कॉन्टेक्ट था वो उतना ज़्यादा था जितना आज तक कभी भी चीन का नहीं हो पाया। फिर आप थोड़ा सा दूसरी तरफ़ जाते हैं, just north to the Korean peninsula, आप थोड़ा सा उसको ज्योग्राफी को इमेजिन करें, नॉर्थ कोरिया साउथ कोरिया के जस्ट ऊपर का जो भाग है जिसको पहले मंचूरिया कहा जाता था। अब मंचूरिया के भी यदि हम डेमोग्राफी देखें, रेशियल डेमोग्राफी, तो या तो वहाँ पर जो लोग हैं वह मंगोल डोंगू लोग हैं या फिर कोरियन ओरिजिन के लोग हैं, और वो हैन चाइनीज़ के लिए अधिकांश हिस्ट्री में नो गो एरिया था, क्योंकि इतने हॉस्टाइल थे वो लोग हैन चाइनीज़ के प्रति। अब सेकंड वर्ल्ड वॉर में ये हुआ कि वहाँ पर पूरे मंचूरिया वाला जो एरिया था उस पर जो कब्जा था वो जापान ने कर रखा था, इंपीरियल जापान ने। तो स्टालिन के लिए वह बैटल फ़ील्ड था, तो उसका ज़्यादातर पोर्शन जो था स्टालिन ने जीत के अपने कॉमरेड मित्र माओ को दे दिया, या फिर उस माओ की हेल्प करी कि उसको ऑक्यूपाई कर ले। इस तरह से मंचूरिया आया। हांगकांग हम सब देखते हैं, हांगकांग के साथ एक ये बात ज़रूर है कि हांगकांग की 90% पॉपुलेशन जो है वह हैन चाइनीज़ मूल की है, लेकिन चूँकि वो ब्रिटिश कॉलोनी रही, उन्होंने फ्रीडम टेस्ट कर ली है, तो they are struggling for their freedom rights. तो ये चीन का जो बेल्कनाइजेशन है ना, ये बहुत दूर की बात नहीं है। सौ सौ साल में ज़्यादातर दुनिया के जो देश है उनके नक्शे बदल जाते हैं, सिवाय वह कंट्री बचती है जो लिबरल वैल्यूज़ के साथ, डेमोक्रेटिक वैल्यूज़ के साथ चलती हैं। तो हो सकता है कि इन अनदर वन डेकेड और टू डेकेड जैसे ही कम्युनिस्ट रेजिम का फॉल होता है तो वापस बाल्कनाइजेशन होगा। और ये इस तरह की जो अथॉरिटेरियन स्टेट्स होते हैं they don't have the luxury कि एक अनपॉपुलर गवर्नमेंट है वो वोटिंग से चेंज हो जाए। वैसा नहीं होता। इनमें तो ये होता है कि जो स्टेट है और स्टेट मैकेनिज्म मशीनरी है पूरी की पूरी अपने खुद के वजन से भड़बड़ा के गिरती है, जैसा हमने यूएसएसआर में देखा और इतने सारे स्प्लिंटर्स निकले, वही China में होना है।
आपने China की बाल्कनाइजेशन के जो पोटेंशियल पॉसिबिलिटीज़ हैं उस पर बड़ी अच्छी बातचीत की, बड़ी अच्छी रिसर्च कर रखी है आपने। आखिर में हमें ये बताइए कि ये जो बाल्कनाइजेशन आप एंटिसिपेट कर सकते हैं, अगर China इसी रास्ते पर चलता रहा, टोटलिटेरियन रास्ते पे, तो ये तो एक दो डेकेड्स में कोई ऐसी पॉसिबिलिटी हो सकती है। लेकिन इस वक्त जो सूरत हाल है कोविड नाइन्टीन के बाद जो दुनिया का China पर प्रेशर बढ़ता जा रहा है, उसमें भारत की तरफ बहुत सारी इंडस्ट्री आ रही है, भारत को इसका कितना बेनिफिट होगा? यानी दुनिया ने अब सीख लिया, जान लिया कि China की इकॉनमी जो है वो कितना बड़ा बबल है और कितना बड़ा फ्रॉड है, तो भारत को इसका फ़ायदा कितना हो सकता है, भारत इसको कैपिटलाइज कितना कर सकता है, इस पे आखिर में रोशनी डालिए।
भारत को जो स्थिति है उसका दोनों रूप से लाभ, हमको आर्थिक लाभ भी मिलना है और हमको हमको सामरिक लाभ भी मिलेगा। आर्थिक लाभ तो जो बहुत सारी कंपनीज हैं जो चीन को छोड़कर निकलना चाहती हैं उनके लिए एक भारत में। और जहां तक सामरिक लाभ का विषय है, जिस प्रकार से क्वाड का एक्सपांशन हो रहा है, आपको पता होगा कि देखिए क्वाड का थोड़ा बता दूं मैं आपको कि क्वाड जो है ये चार देशों का समूह है, जिसमें यूनाइटेड स्टेट्स है, भारत है, जापान है और ऑस्ट्रेलिया है। और ये इंडो पैसिफिक के में जो विशेषकर चीन का प्रभाव है उसको रोकने के लिए यही एक टूल है दुनिया के सामने। अभी आपने देखा होगा कि हमारे जो एग्रीमेंट्स हुए हैं ऑस्ट्रेलिया के साथ कि हम एक दूसरे के बेसिस का उपयोग कर सकते हैं, और ऑस्ट्रेलिया और भारत यदि आप देखें तो पैसे इंडो पैसिफिक के दो ऐसे छोर हैं कि हम बहुत कुछ कर सकते हैं, स्काई is the limit. दूसरी चीज आपको ही पता होगा कि जो हमारा अंडमान निकोबार आइलैंड है उससे कुछ ही नॉटिकल माइल्स की दूरी पर मलक्का स्ट्रेट आती है। अब मलक्का स्ट्रेट इतनी सकड़ी है कि एक तरफ से देखिए कोको आइलैंड है और क्रिसमस आइलैंड है एक तरफ जो ऑस्ट्रेलिया का है, दूसरी तरफ हमारा अंडमान निकोबार का आइलैंड है। यदि ऑस्ट्रेलियन नेवी समय पड़ने पर और, और इंडियन नेवी ब्लॉकेज कर दे तो चीन का 90% जो ऑयल और रेवेन्यूज हैं जो उनके कारखाने चलाते हैं और एक्सपोर्ट होता है वो ब्लॉक हो जाएगा और China कुछ नहीं कर सकता उस स्थिति में। दूसरा, आप ये भी देखिए कि China के अभी सबसे रिलेशन खराब है। कुछ दिनों पहले उन्होंने वियतनाम की एक बोट को उनके शिप में टक्कर मार के डुबो दिया। उसके कुछ दिन पहले फिलीपींस की जो बोट थी उसके ऊपर उन्होंने लेजर टारगेट मार्क किया। जापान के साथ जो साउथ China सी में विवादित आइलैंड्स हैं वहां पर उन्होंने चेज किया जापानीज फिशिंग बोट्स को। मलेशिया के भी एक इन्होंने बोट डुबाई है। तो China के रिलेशन सबके साथ खराब हैं। और साउथ कोरिया जो है, आप देखिए कि नॉर्थ कोरिया ने अभी उसके साथ कम्युनिकेशन ब्रेक कर दिया। डेफिनेटली यह भी China के प्रभाव में हुआ है। और मैं आपको दूसरी बात और बोलता हूं जिसके विषय में ज्यादा तो लोग बात नहीं कर रहे, जिस प्रकार से इन्होंने कोरोना वायरस को टैकल किया, बातों को छुपाई और पूरी दुनिया को संक्रमित कर दिया, उस बात से दिमाग डाइवर्ट करने के लिए चीन अपने क्षेत्र में, साउथ China सी में, एशिया में हर देश से लड़ रहा है ताकि दुनिया का जो ध्यान है वह दूसरी चीजों में डाइवर्ट हो जाए और ये चीन को बहुत भारी पड़ेगा।
बहुत बहुत शुक्रिया DrGulrez Shaikh भाई, आपने बड़ी सैर हासिल गुफ्तगू की, बहुत अच्छे तौर से हमें और हमारे व्यूअर्स को सिचुएशन के बारे में बताया। आज का बिला तकल्लुफ़ तजज़िया प्रिसाइजली नेपाल भारत, China भारत के रिलेशनशिप पर देखने और सुनने का बहुत शुक्रिया। यूट्यूब पर TAG TV का चैनल सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन का बटन भी दबाइए। किसी किस्म का चैलेंजिंग ज़माना हो, TAG TV अपने व्यूज़ और न्यूज़ लाने में देर नहीं करता। आपका तआवुन भी हमें चाहिए। TAG TV को अगर आप स्पॉन्सर्स कर सकें, आप इश्तहार दे सकें, तब भी हम आपके बहुत शुक्रगुजार होंगे।
Subscribe TAG TV YouTube channel and press the notification button.